हलो फ्रेंड्स, पर्फेक्शन अकेड में में हम सभी का स्वागत है, आज हम देख रहे हैं मैट्स और रिजिनिंग की जो बेस्ट सिरीज स्टार्ट किये हमने, उसका ये सेकेंड पार्ट है, कल हमने 30 से 35 कोश्चन्स कवर किये थे, मैट्स और रिजिनिंग के वेरी मोस्ट इ हम लगबग 30 से 35 कोश्चन्स कवर करने वाले हैं, ठीक है, तो सबसे इंपोर्टेंट चीज़ ये है कि आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप पर जुड़ जाईए, क्योंकि वहाँ पर आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, सबसे बड़ी प्राब्लम स्टूडेंट्स के लि रिजिनिंग के डाउट्स पूछ सकते हैं, तो चलिए कोश्चन्स शुरू करते हैं, बिना किसी समय को वैस्ट किये, ठीक है, चलिए, किसी छातरावास में 35 विध्यारती हैं, यदि 7 विध्यारती और बढ़ जाते हैं, तो मैस का प्रतिदिन 42 रुपे खर्च बढ़ जाता है, तब मैस का वास्तिवी खर्च है, देखिए, बहुत ही इंपोर्टेंट और बहुत ही सिंपल कोश्चन है, ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान लगाना इसमें, और ध्यान से समझना इसको, देखो, किसी छातरावास में 35 विध्यारती हैं, 7 और आ गए, तो मैस का जो प्रति इस विध्यारतियों का खर्च कितना है, नहीं पता ना हमें, तो मान लो X है, ठीक है, तो खर्च कितना मान लिया मैंने X, देखो, अब इस तरह के सवालों में भी रेशो में थर लग सकता है, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन जब अगर मैं इसको उससे कराने जाओंगो ना, तो इधर का उधर आप बटे वाली वेल्यूस समझ नहीं पाएंगे, और फिर आप कहते हो कि सर रेशो से सारा कराया करो, एक जिसा समझ में आता है, एक जिसा समझ में नहीं आता, यह टाइम मेनेजमेंट भी जरूरी है, ठीके ना, इस कोस्चन के लिए मुझे लगता है, एक्स वाला मेथड बहुत ही बेस्ट है, तो मैं उसी से कराऊंगा, क्योंकि इसमें मुश्किल से आप 15-20 सेकेंड में इसको solve कर लेंगे, इतना टाइम तो मिलता है, एक्जाम में easily, तो देखो, किसी चात्रावास में 35 विद्यारती है, तो उनका कितना खर्च होगे डोटल उनका, 35 ठीक है, उसके बाद 7 विद्यारती और बढ़ गए, तो देखो, विद्यारती कितने होगे, 35 और 7, 42, यह 42 होगे ना, ठीक है, 35 लोगों का तो खर्चा एक से, तो 35 प्लस, अब 7 और आ गए, तो 42 होगा यह, ठीक है, अब इससे क्या हुआ कि तो मेस का प्रती दिन 42 रुपे खर्च बढ़ गया, ठीक है, तो देखना है यहाँ पर, 42 रुपे खर्च बढ़ गया, तो 42 बढ़ गया, यह 42 बढ़ गया, लेकिन क्या हुआ है, कि प्रती छात्र जो ओसत है, वो 1 रुपे कम हो गया, तो प्रती छात्र ओसत कितना था, 1 ये 42 लोगों पर फरक पडेगा ना फिलूप में कमी हागई ये युदि कर दिया मैं ने पर इंसक्र एक च्छासर में हर एक चाद्र में फिलू थिर तos 42 का मेल्रीय करेंगे वह उन सब्सक्राइब के आज भाब इन और फ़्ोर्टी ट्वर्टी ट्व x-42 ठीक है तो यह आप इदर ले आओ तो यह 42 और 42 84 इक्वल टू यह 35 और साथ हो गए 42 x 4 x ठीक है इससे कटेगा 12 74 x की वेल्यू कितनी आ गई 12 ठीक है यह हमारा खर्च आ गया अब यह बोल रहा है वास्तविक खर्च कितना है 35 लोगों का खर्चा कितना है तो x की वेल्यू 12 कर रहा है तो 35 x की वेल्यू कितनी हो जाएगी 35 गुना 12 35 का डबल 70 12 का आधा 6 साथ चंग 22 420 रुपए यह उप्शन है अब बताओ मेरे को यह कहां से बड़ा मेथड है जरूरी यह होता है कि कॉस्चन को हम छोटे मेथड से करें जो समझ में आ जाए ठीक है ना और कोई प् के एम देख लो काँ पर के यही है ओप्शन सी हो गया हमारा एंसर यहां पर चलो अगला फिर से एक मैच का कोश्चन है मैं किसी निश्चित इस्थान पर पहुचने के लिए प्रातह साथ बज़े साइकिल द्वारा चलना प्रारब करता हूं किसी निश्चित इस्थान पर जाकर मेरी साइकिल खराब हो जाती है मैंने 35 मिनिट आराम किया और पैदल घर वापस आ गया मैं जब घर एक बज़े पहुचा यदि मेरी साइकिल की चाल दस किलोमेटर प्रती घंटा तथा मेरी पैदल चलने की चाल एक किलोमेटर प्रती घंटा हो तब साइकिल द्वारा यहां से निकला, यहां से, कोई एक fix distance थी, ठीक है, मतलब मुझे fix यहां पर जाना था, लेकिन क्या हुआ, कि किसी निश्चित इस्थान पर जाकर मेरी cycle क्या हो गई, खराब हो गई, मान लो यहां पर आया मैं और खराब हो गई, मैं जहां जाना था, महां पहुंची नहीं पा हो, मान लो जहां जाना था, मानी पहुंच पा और यहां पर आ गया, ठीक है, यह इतना, और यहां पर आ के, इसकी cycle क्या हो गई, यहां पर खराब, अब यह गया काई से था, cycle से, लेकिन cycle खराब हो गई, तो आया काई से, पैदल आया हो, ठीक है, वोक कर क्या है, यह देखो पैदल घर वापस आ गया जितनी दूर गया उतना ही वापस आए गा ना तो दूरी क्या हो गई constant दूरी बराबर है ना दूरी constant हो गई ना नियत हो गई fix है दूरी कि जितना गया उतना ही तो आ गया cycle जगया था आया पैदल बात वह यह ना speed का relation अलग हो सकता है ठीक है ना और मैं घर एक बज़े पहुचा निकला था 7 बज़े यहाँ पर 35 मिनट आराम किया यहाँ पर 35 मिनट वेस्ट कर दिये मैंने ठीक है 35 मिनिट वेस्ट किये 7 बज़े निकला था यहाँ पर 35 मिनिट रुका और फिर वापस आया तो मैं टोटल घर कितनी बज़ा गया वापस 1 बज़े मैं को टाइम कितना लगा टोटल साथ से आठ नो दस ग्यारा बारा एक एक दो तीन चार पांच छे घंटे लगे टोटल मुझे देखो मैं एक एक चीज़ा समझा रहा हूं वरना वरना सीधा लिख सकता हूं मैं आपको आप लेकिन सीधा लिखूंगा तो समझ में नहीं तो पांच घंटे और साथ मिनिट में से 35 गया तो पांच घंटे और पच्चीश मिनिट बचा मतलब मैं इसली को फाइव आवर एंट्वेंटी फाइव मिनिट इतने गंटे ट्रेवल किया में तो पांच घंटे और पच्चीश मिनिट को आप गंटे में बदल लो बटे में 60 से डिवेड कर दो, 5 से काड़ दो इसको और 5 से इसको काड़ दो 12 वार, ठीक है, 5 25, 5 से 12 वार, 12, 65, 65 बटे 12, यह देखो, यह 65 बटे 12 हो गया, यह जल्दी से करना है आपको, यह मैं एक एक चीजे समझा रहा हूँ, आपको यह क्या कहना चारा, इसलिए थोड़ा टाइम थी, तो साइकिल द्वारा ताई की गई, दूरी पूछी है उसने, ठीक है, तो बहुत ही सिंपल कोश्चन है, देखो ध्यान से समझना, मान लो, उसकी जो दूरी है, वो एक्स किलोमेटर है, वो गया साइकिल से, दस की स्पिट से, उसी दूरी को आया पेदल, और पेदल उ हो गया, ग्यारा एक्स, बटे यह हो गया, दा से कम, दस बराबर पैंसट बटे बारा, पांच, पांच से निकटेगा, दो पंजे दस, दो चंगे बारा, ठीक है, अब आप इसको कैल्कुलेट कर लो, एक्स की वेलियू कितनी हो जाएगी, पैंसट पंजे, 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 इसक्स का मल्टिप्लाइ 4 में करो, चार चंग 24 की 4, 24 और 25, 26, 264, 264 प्लस 61, कितना होता है, 4 और 5, 6, 6, 12 की 2, 3, 325 आगया ना देखो उपर, तो उप्शन, डी सेटिस्फाय कर गया, तो यह हो गया हमारा एंसर यहां पर, ठीक है ना, समझ में आ गया ना, बेसिक कोश्चन इस था बिलकुल, थोड़ा समझने की जरूतिया में, बस, चलो, 12 वर्षी महेश, अपने भाई रमेश से 3 गुना बड़ा है, तो 12 वर्ष का है महेश, एक महेश है, एक रमेश है, देखो, मैं जब कोश्चन कराऊंगा ना, तो 99 परसेंट चांस हैं कि गल्तिया नहीं होगी लेकिन 1 परसेंट चांस यह है कि मैं भी इनसान हूँ, ठीक है, तो मिश्टेक हो जाए ना, तो आप जरूर कमेंट करके बताए, ताकि मैं उसे अगली वीडियो में सुधार पाऊंँ, ठीक है, क्योंकि कई बार 12 की जगह में अगर उसको 13 पड़ लूँगा तो प्रोब्लम में दिखेंगे उसको, ठीक है, दिखें, महेश और रमेश है, तो बारा वर्षी महेश है, तो महेश है बारा वर्षी, अपने भाई रमेश से तीन गुना बड़ा है, तीन गुना बड़ा मतलब रमेश चार साल का होगा, तभी तो यह चार का तीन गुना है, बारा, ठीक है महेश की आयू क्या होगी जब रमेश की आयू का दुगना है जब वो रमेश का डबल है तो रमेश का डबल है तब महेश की उम्र क्या होगी तो पहले तो ये बताओ रमेश का ये चार तो हो गई है चार में तो ये तीन गुना है डबल करने के लिए उम्र बढ़ानी पड़ेगी इसकी अब options को देखो आप यहाँ पे कितना है 14 तो अगर मैं इसको 7 करूँ तो 7 का डबल यह 14 होगा और यह 2 साल बाद तो यह 3 साल बाद हो रहा है difference भी same नहीं हटा दो इसको देखो basic question है बिल्कुल यह answer नहीं है अगला 14 के बाद 16 दिया है तो 16 का आदा करो मानलो रमेश अगर 8 साल का हुआ तो यह डबल होगा उसका 16 का अब यह देखो यह 4 साल बाद 8 का होगा न तो यह भी तो 4 साल बाद 16 का हो जाएगा और 4-4 साल बाद यह इसके उम्र का डबल हो जाएगा देखो तो यह बोल रहा है कि महेश की आयू क्या होगी जब वो रमेश का डबल होगा तो रमेश की आयू जब 8 होगी तब ही वो डबल हो पाएगा ठीक है तो महेश की उम्र उस समय 16 वर्ष होगी ठीक है ओप्शन जा कि या में ठीक है रास्ट्र रास्ट्र पती राज्य मुख्यमंत्री मत कर देना हलाकि मुख्यमंत्री है भी नी इसमें ठीक है मंत्री दिया है मिनिस्टर MLA Member of Legislative Assembly ठीक है MP member of parliament और राज्यपाल राज्यपाल answer होगा देखो राश्ट्र का प्रमुक मतलब पहला वेक्ति कौन होता है राश्ट्र का राश्ट्र पती तो राज्य का पहला वेक्ति होता है उस उस राज्य का राज्यपाल ठीक है दो आठ पांच 125 देखो दो का क्यूब होता है आठ तो पांच का क्यूब होगा 125 ठीक है कि एवन जेड टू सिक्स सी थ्री यह दिया हुआ है ठीक है तो यहां पर 148 135 देखो यह 135 तो अगला नंबर 7 आना चीह 7 7 7 7 8 तो होगा नहीं ठीक है अब देखोँ है 26 24 22 तो अगला नंबर आना चीह 20 20 आना चीह और 20 सिर्प यहीं आ रहा है रहा है ना option हे हो गया हमारा सुधा आपने मकान से दक्षिन की और 50 मिटर चल कर गई देखो पहले किलियर कर लो डाइरेक्शन समझ में नहीं आती बहुत सारे लोगों को अगर मैं कॉपी को ऐसे रखता हूँ तो इस्ट इधर होगा कई लोगों को कन्फ्यूजन है आज ध्यान रख लेना यह दक्षिन भारत के राजजा है हमारे यह साउथ इंडिया है तो बस जब भी आप जिस भी स्क्रीन में रहो यह साउथ है ठीक है दक्षिन और हाँ इधर आपका पहला राजज जो आता है यहाँ पे जा मैं अभी डार का कर रहा हूँ यह पेन यहाँ पे हमारा अरुनाचल प्रदेश सबसे पहला राजज अरुनाचल मतलब अरुन किसका परियाव अची है सूर्य का है न तो सूर्य इधर से निकलता है पहला राजज कौन सा है अरुनाचल प्रदेश जहां से सूर्य का आचल सूर्य अरुना चल होता है ना अरुन का चल होता है सूर्य जहां से निकलता है ये पूर हो तो इसके सामने वाली डाइरेक्शन ये पस्चिम होगी और ये दक्षिन है तो उपर क्या होगा उत्तर जम्मो कश्मीर उत्तर ही है अलाकि जम्मू कश्मीर उत्तर पश्चिम में आता है लेकिन आप दिल्ली समझ सकते हो दिल्ली की कुछ पोजिशन यहाँ पर है ठीक है यह मद्यप्रदेश है जहां से मैं पढ़ा रहा हूँ आपको ठीक है तो यह पोजिशन आपको पता होना चाहिए यह मतलब मैं आपको लिखके बता दूँ कि जब भी आप कोपी में लिखेंगे तो हमेशा राइट हेंड साइड इस्ट होता है इधर वेस्ट ठीक है उपर नौर्थ होगा आपका नौर्थ इंडिया और नीचे साउथ इंडिया अब अगर मैं सुधा को गुमाऊंगा तो आपको पता चलेगा कि किदर जाना है ठीक है अब दाया बाया में भी कन्फिजन होता है बहुत सारे लोगों को ठीक है तो राइट हेंड होता है आपका जो सीधा हाथ है वो होता है दाया राइट हेंड हिंदी मीडियम वाले सुडेंट्स को प्रॉब्लम होती है और बाया जो है वह आपका लेफ्ट हैंड होगा ठीक है चलो सुधा अपने मकान से मानलो सुधा का मकान यहां है दक्षिन के और जाती तो अब देखो दक्षिन है नीचे है यहां पर देख रहे होंगे आप यह साउथ ठीक है तो यह मकान से दक्षिन के और गई पचास मिटर अब इधर जा रही है तो पचास मिटर चलकर बाई और गुमती है तो देखो अगर यह ऐसे जा रही है तो उसका लेफ्ट हैंड इधर होगा और इधर घुम करके वह 20 मिटर जाएगी तो यह 20 मिटर आगई ठीक है बाद में उत्तर के और घुम कर वह 30 मिटर जाती है अब आप देखो उत्तर उपर है तो यह पचास तो पूरा आई है तो 30 मतलब यहां पर कुछ होगा ठीक है तो 30 जाएगे उत्तर में उसके बाद वह उसके बाद चल कर अपने घर जाती है और यहां से वह अपने घर जाती है सीधा तो मेरे को एक बाद बताओ यह पूरी डिस्टेंस 50 थी यह यहां तक यह 20 है तो यह भी 20 होगी यह 30 है यह 30 है तो यह भी 30 होगी इतनी सी और उपर वाली कितनी होगी 20 तो 20-20 ठीक है अब यह बोल रहा है अपने घर जाती तो वह अब वह किस दिशा में चल रही है मतलब अगर मैं यहां से वो निकली थी ठीक है यहां से वो निकली थी और अभी वो यहां से ऐसे जा रही है ऐसे तो यह कौन सी डाइरेक्शन होती है आप जानते हो यह वाली डाइरेक्शन कौन सी होती है नौर्थ वेस्ट मतलब पश्चिम उत्तर या उत्तर पश्चिम ठीक है option A होगा हमारा answer यहां पर ठीक है क्यों क्योंकि यहां से अगर वो ऐसे जाती तो मैं लिखता west पश्चिम ठीक है लेकिन वो यहां से ऐसे जा रही है ऐसे नहीं जा रही है वो ऐसे जा रही है ठीक है यहां से ऐसे जारी ना तो यह तीरसी दिशा है मतलब यह वाली डाइरेक्शन है ठीक है न किसी संकेतिक भाषा में वर्ल्ड को गुमाकरी लिख दिया वर्ल्ड को तो अर्थ को क्या लिखेंगे देखो इसको ऐसे लिखा करो थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन नंबर सही हो ज तो यहां H यहां T आर सेम पोजिशन पे ए आ गया गया यह आ गया AERHT AERHT option C ठीक है X plus Y plus Z equal to 0 तब X square upon YZ plus Y square यह है ठीक है इसका मान हमें बताना है देखो यह questions एक पहले तो आप देखो यहां पर एक चीज बता चल गई हमें यहां पर एक चीज दियान रखना हमेशा जब भी अगर इस तरीके का सवाल आता है ना जहां पर X plus Y plus C बराबर 0 या फिर A plus B plus C बराबर 0 हैं तो एक condition हमेशा आपको पता होना चाहिए कि जब भी यह होता है ना तो वहां पर X का क्यूब प्लस Y का क्यूब प्लस Z का क्यूब हमेशा बराबर होगा 3XYZ के ओ सोरी एक ABC में दिया है ना XYZ में मान लो इसको एकस प्लस Y प्लस Z बराबर 0 है अगर ABC में दिया है तो AQ प्लस BQ प्लस CQ बराबर 3ABC होगा लेकिन यहां XYZ में दिया है तो यह condition तो given है ना हमें questions में देखो कि यह बराबर 0 है तो हमें इसकी value बताना है तो इसका मतलब यह है कि मुझे इसको X का क्यूब बनाना पड़ेगा Y का क्यूब X एक्स क्यूब या पर X क्यूब Y क्यूब Z क्यूब बनाना ही पड़ेगा ना तो X क्यूब Y क्यूब जैक कैसे बना सकते हम लेकि इसाईब बहुत कि ओपर और देखना अगर मैं इसमें X काshop ultimately कर दूँ ऊपर बी और नीचे भी इसमें मैं multiply consci कर जाएगा है यहां X X कर जाए यहां पर Z का multiply कर दूँ उपर और नीचे तो उपर क्या बनेगा X का cube upon XYZ plus Y का cube upon XYZ ठीक है plus Z का cube upon XYZ ठीक है अब देखों यहां पर हर जो नीचे वाली संख्या होती उसको हर कहते हैं उपर वाली संख्या को अंच ठीक है numerator denominator तो यहां पर इसका बेस सेम है हर सेम है ना तो LCM क्या जाएगा पूरा XYZ ठीक है और उपर यह सारा चिपक जाएगा अपने आप से ठीक है X का cube plus Y का cube plus Z का cube ठीक है तो जब यह बराबर हो 0 के तो X का cube plus Y का cube plus Z का cube यह किसके हो गया ठीक है फार्मूला प्रूव करके आप आरे भट्टे से पूछ सकते हो फार्मूला कैसे बनता है हर चीज का फार्मूले का solution किसी के पास नहीं होता ठीक है ना तो यहां पर इसका answer हो जाएगा 3 option D यह फार्मूला ही है यदि कुछ पारियों में रनों का आउसत 50 है चीज कुछ पारियों में मालो X पारिया है तो मालो X पारी है ठीक है X है तो उनका average Robert 50 है तो 50 पारियों X पारियों का एवरेज कितना हो गया 50 X ठीक है फिर प्लस अंतिम 5 पारियों का एवरेज है 400 रन तो देखो पहले पारी कितनी थी आपकी X अब आखरी 5 और खेली तो X प्लस 5 पारी खेली तो इससे क्या हुआ रनों का एवरेज 5 बढ़ गया पहले एवरेज कितना था आपका 50 अभी 5 बढ़ गया तो 55 हो गया ठीक है तो आखरी मैच तक खेली गई पारियों की संग है टोटल कितनी पारी खेली है हमें ये निकालना है ठीक है तो बस निकाल लो ये 50 X है प्लस 400 इक्वल टू इसका मल्टिप्ला इधर कर दो तो 55 X प्लस इसका मल्टिप्ला या 55 की 5 दो बचा 25 दो सत्ता इस 275 ठीक है यह हो गया 5 X बराबर 400 में से गया 200 तो 200 बचा 200 में से गया 75 तो 125 बचा और यह इस से कटेगा 25 बार ठीक है एक्स की वेल्यों कितनी आगई 25 25 टिक बच करना एंसर नहीं है यह एंसर 30 आएगा इसका ठीक है क्यों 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 यह बोल रहा है आखरी मेच तक खेली गई पारिया यह जो X है यह तो 50 एवरेज है उतनी पारी खेली है मतलब कुछ पारी खेली जिनका एवरेज 50 था लेकिन उसने 5 पारी और खेली जिसमें 400 रन बनाए है मतलब उसने 25 पारी नहीं खेली 5 आखरी में और खेली जिसमें 400 रन बनाए तो 25 और 5 तीस पारी खेली उसने तो option भी होगा answer हमारा ठीक है एक गनाबकार लोहे के टुकडे की विमाएं इतनी इतनी और इतनी है यदि इसे पिगला कर एक गन बनाया जाता है तो गन का संपूर्न प्रष्ट कितना है देखो गनाब को पिगला करके गन बना रहे है गनाब मिन्स होता है क्यूबओड ठीक है गनाब मिन्स होता है क्यूबड हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम सारे बच्चे देख रहे हैं तो लिख देता हूँ क्यूब, क्यूब मिन्स होता है गन अब मैं जब बोलूँगा गनाब गन तो समझ में आ जाएगा गनाब वो होता है यह आयत होता एक प्रकार से आयत ही है यह लेकिन इसमें height given होती है किसी की ठीक है यह आपका घनाब का diagram और घन का diagram वो है जिसकी सारी side बराबर लंबाई भी चोड़ाई भी और उंचाई भी सारी चीज बराबर वो घन देख लो ठीक है यह cube अब अगर मैं इसको बिगला करके यह बनाऊँगा तो volume को equate करना पड़ेगा ठीक है तो देखो गनाब का item कितना है तो गनाब का item होता है लंबाई गुना चोड़ाई गुना उंचाई हमेशा 270 गुना 100 गुना 64 दिया हो तो यह value हमेशा लंबाई होती है यह value हमेशा चोड़ाई होती है और यह value हमेशा उंचाई होती है यह standard result है इसको आपको याद रख लेना है ठीक है लंबाई गुना चोड़ाई गुना उंचाई यह गनाब है इसको पिगलाया और हमने क्या बनाया गनद तो देखो मेरी बात सुरूँ मान लो यह 100 किलो का गनाब था इसको मैंने पिगला दिया तो पिगलने के बाद भी यह बचेगा तो 100 किलो का बस इसका shape बिगड़ जाएगा अभी यह गनाब के रूप में है हो सकता है यह गेंद बन जाए मतलब पिगलने के बाद अब आप उसको जो चाहे वो इसका जो है वो उसको form कर सकते हो जिस तरह से आप इसको बनाना चाहे आप चाहे गनाब से गन बनाओ यह गेंद बनाओ कुछ भी बना सकते हो आप तो जब 100 किलो का था तो पिगलाने के बाद तो भी 100 किलो का बचे गा तो इसको बनाया हमने घन तो घन भी तो उतना ही होगा तो बस घन का आयतन क्या होता है लंबाई गुना चोड़ाई गुना उँचाही और सारी एक समान होती है तो लंबाई भी ए चोड़ाई भी ए ऐंटु उचाही भी अ, ठीक है 210 यह 0 इदर दे दो तो यह 0 यहां से हटेगा तो 1000 हो गया अब देखूँए एक का क्यूब है ना मैं इसको साथ में लिख दू एक गुणा एक गुणा एक का photo Sim on को क्यूब रूट द्यान रखना इसे पिगला करके घन बनाया है और पूछा है संपुर्ण प्रष्ठ तो आप यहां पे संपुर्ण प्रष्ठ मत रख देना सबसे बड़ी गलती यह होती है कंसेप्ट नहीं पता होता जब पिगलाया है तो हम वॉल्यूम को इकवेट करते हैं ध्यान रखना वॉल्यूम को ही इकवेट करना पड़ेगा जब भी किसी चीज़ को पिगलाएंगे आप लोही की रोड को पिगला करके गोला बना दो कुछ भी बना दो आप ठीक है अब गन का संपूर्ण प्रष्ट होता है 6 A स्क्वर संपूर्ण सारे उपर वाले नीच ये उपर वाला भी ये वाला भी और ये पूरा circumference का क्या कहता है इसको perimeter ठीक है चारो तरप का area जिसको हम lateral surface area कहते हैं ठीक है तो 6 into A का स्क्वर A स्क्वर मतलब 12 का स्क्वर 12 का स्क्वर 12 का स्क्वर होता है 144 और 0 का स्क्वर मतलब 00 सोरी पहले कोशन पढ़ लेते हैं आदत पढ़ियो यह जल्दी से सोलो करने चलो चार तिया बारा और तीन पंदरा बटे चार लिख तो लेते हैं ठीक है और तीन दुना छे और दो आठ बटा तीन के योग को उनके अंतर से भाग देंगे तो क्या आएगा तो देखो इनके तो एक काम करो चार और तीन का LCM ले लो बारा या फिर इसको बारा बनाने के लिए तीन का मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा तो ऊपर भी होगा एज़िती या फिर ऐसे सिंपली सोलो कर लो जिस तरीके से हम करते हैं 15 तिया 45 प्लस 8 चोके 32 बटे में 15 तिया 45 माइनस 8 चोके 32 30, अब आप कहहरे हांगे, यह बटे का 4 ती है, 12 का अंग era, तो देखो, इसके भी 22 बटे में 12, इसके भी 23 बटे में 12, 12 से 12, cancel out हो जाएगा ना, इसलिए मैंने 12 नहीं लिखा था, टीक है, पांच और दो हो गया 7, 4 और 3 हो गया 7, पांच और 2 हो गया 3, 4 और 1, 13, सेतालीस बटे तेरा देखो यह होगा तेरा अपंजे पैंसट यह ज्यादा हो गया कि ज्यादा चार और तीन साथ अच्छा 77 सोरी ठीक है तो तेरा अपंजे पैंसट पैंसट और बारा पांच और दो साथ 6 और एक साथ बिल्कुल ओप्शन भी होगा हमारा एंसर इसको ठीक है चलिए अगला सवाल देखिए यहाँ पे गीवन है रूट के अंदर x-inverse है ना तो y upon x हो गया यह gonna x-inverse किसी भी पावर अगर 6 गीवन है बटे में 4 है तो इसको हमें ऐसा लिख सकते हैं बराबर में कि 1 upon 4 इंटू x की power minus 6 है उसको बटे में अगर लियाएंगे तो x की power plus की 6 हो जाएगी और plus लगाओ या मत लगाओ x की power 6 वापस किसी number को अगर उपर ले जाते हैं तो उसकी power minus हो जाती है अगर आप 1 by 4 है इस 4 को भी आप उपर ले जा सकते हो क्या बनेगा 4 की power यहाँ पे नीचे कुछ नहीं थी वो तो 1 थी उपर जाएगा तो 4 की power minus हो जाएगा ठीक है ऐसा कर सकते हैं into यहाँ पे देखो z तो था बटे में y inverse उपर है न तो बटे में चल जाएगा तो y हो गया into एक और देखो x upon में z हो गया अब आप इसका आपस में multiply कर लो ठीक है answer 1 आएगा खेर फिर भी समझ लो z यह y upon x into z upon y into x upon z तो देखो z से z कट गया x से x कट गया y से y कट गया अंदर क्या बचा 1 और 1 का वरगमूल 1 ही होता है 2, 6, 14, 30 देखो आपके सामने एक सवाल है 2, 6, 14, 30 अब आप इसको कैसे solve करेंगे देखो 2, 6, 14, 30 अगला नंबर क्या होगा तो देखो यह 2, 3, 6, 6, 2, 12 लगबग डबल हुआ है देखो दो का डबल 4 और 2 जोड़ दो 6, 6 का डबल 12 और 2 जोड़ दिया 14, 14 का डबल 28 बिल्कुल 2 जोड़ दिया तो 30 और 30 का डबल 7, 60 और 2 62 ठीक है माना किसी समतल में कोई त्रिभुज ABC है ठीक है तो कोई समतल के अंदर एक त्रिभुज ABC है ओके अब यह बोल रहा है कि त्रिभुज में बिंदू O इस प्रकार है चलो मैं एक त्रिभुज बनाई लेता हूँ इसको ABC देखो यह जो है पूरा जोमेट्री यह मैंने बहुत अच्छे से कवर किया है विट कंसेप्ट डिटेल में SD आदव मैट्स है आप उसको देख लेना विडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरी जो SD आदव मैट्स का सुलीशन है जो भी चेप्चर आज तक आपको समझ भीनिया है ना पका आ जाएगा आपको SD आदव का एक बार सुलीशन देख लेना बुक खरीदना नहीं है आपको अगर आप प्रेक्टिस के लिए खरीदना चाहें तो खरीद सकते हैं कोई जरौत नहीं है बुक खरीदने की आप सिर्फ वीडियो का सुलीशन देख लेंगे ना कॉस्चन भी है सुलीशन भी है तो बहुत अच्छे से समझ पाएंगे आप देखो ABC है यह ठीक है वो B और C के समझ भी भाज़क है मतलब दो बराबर भागों में बाटने वाले हैं यह वो B और यह OC एसी लेंट है ठीक है B, A, C सहाटे B, A, C यह वाला इंगल कितना है 60 डिगरी है तो B, O, C बताना है हमें B, O, C कितना होगा देखो यह तो बैसिक प्रोपरिटी होती है ठीक है यह प्रोपरिटी है आपको पता होना चाहिए कि जब भी किनी दो इंगल का इंगल बाई सेक्टर जिस पॉइंट पर मिलता है तो वहाँ पर जो इंगल कौन बनेगा देखो यह सरकल के अंदर हम पढ़ होते हैं ठीक है अगर बात करें हम सेमी यह तो खेर सारे एंगल बराबर यह भी ठीटा यह भी ठीटा यह भी ठीटा लेकिन अगर हम बात करें उसके सेंटर पे बनने वाले एंगल के तो सेंटर पे बनने वाला कौन हमेशा डबल होता है उसकी परिदी पे बनने वाले कौन क मतलब अगर यहां पे 60 बन रहा है तो यहां पे 120 बनता है यह दूसरी property थी हमारी मैंने circle के अंदर बहुत अच्छे समझाया उसको ठीक है यहां पे तो फटा फट में बता रहा हूं में और तीसरी property यही थी कुछ कि अगर circle के अंदर ना हो triangle और triangle बाहर हो और जिसके अंदर यहां पे आपका 60 बन रहा हो तो यहां पे जो angle बनेगा वो कितने degree का होगा तो वो हमेशा क्या होता है मैंने आपको बताया है कि angle BOC इसके लिए बता रहा हूं अध्यान से समझना angle BOC हमेशा होगा 90 degree plus angle A by 2 यह property होती है किसी के मन में doubt नहीं आना चाहिए कि सरी यह कैसे हो गया और यह property कैसे होती है तो मैंने वहां पे बहुत अच्छे समझा है आप समझ लेना तो 90 plus angle A by 2 तो 90 plus angle A by 2 सहाट का आधा 30 तो 90 और 30 कितना हो गया 120 degree यह हो गया आपका एंसर यहां पे ठीक है ना यह questions का concept है आपको property तो पता होना चाहिए न पहले concept ही पता नहीं होगा तो कितने भी सवाल कर लो कोई मतलब नहीं होना है ठीक है ना यदि x कोई प्राक्रतिक क्या है तो x की पावर 5 माइनस x विवाज्य है देखो 6 x की पावर 5 माइनस x किस से कटेगा है आपे 6 से लेकिन 10 से नहीं दोनों 6 और 10 से 10 से लेकिन 6 से नहीं न 6 से और 10 से देखो सबसे छोटी value options में देखने से पता चल रही 6 ही है ठीक है तो मान लो x की value ही 6 है क्योंकि यदी x कोई प्राक्रतिक संग्या है कोई भी प्राक्रतिक संग्या ठीक है तो मान लो मैंने प्राक्रतिक संग्या एक नेचरल नंबर से मान लिया 6 है तो यहाँ 6 की power 5 करो तो 6 गुना, 6 गुना, 6 गुना, 6 गुना 6, 6 का क्यों बहता है 216, गुना 36 कर लो, 6 36, 3 बचा, 6 कम 6, 3 9, 6 दुना 12, गुना 3, 6 18, 1 बचा, 3 एक कम 3, 4, 3 दुना 6, 6, 8, 16, 17 की साथ, 1 बचा, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 6, अगर उसमें से वही X, मतलब जो की 6 माना है हमने वो गटा दे, तो कितना बचाएगा, 7, 7, 7 और 0, यह जो नंबर आया, यह किस से कटेगा, तो देखो, यह 10 से तो कटेगा, क्योंकि 0 है पीछे, तो 10 से नहीं, यह तो कैंसल हो गया, 6 और 10 से, हाँ, 10 से तो कटी रहा है, यह हो सकता है, न 6 से न 10 से, तो यह भी नहीं, देखो, पहला और D वा होते न, 3 और 2, तो 2 से कटने के लिए, पीछे लास्त में 0 आ रहा है, तो बिलकुल 2 से कटेगा, 3 से कटने के लिए, इनका सम 3 से कटना चीज़ए, तो 7 का 7, 7, 2, 14, 7, 21, 23 से कटता है, मतलब 6 से भी कटेगा, यह नंबर और 10 से भी कटेगा, तो option B हो गया, हमारा answer, थोड़ा सा, दिमाग लगाना है, समझना है, ठीक है, जिसको समझ में आए, फिर से देख लेना एक बार, चलो, न्यून कौन, त्रिभूज ABC में, न्यून कौन किसको कहते हैं, पहले तो यह समझो, वो ट्राइंगल, जिसका एक कौन 90 डिगरी से क्या हो, छोटा हो, वह त्रिभूज, जिसका एक कौन 90 डिगरी से छोटा हो, कोई भी एक त्रिभूज, जिसका एक एंगल 40 डिगरी हो सकता है, बाकी 90 से बड़े या 90 हो सकते हैं, ठीक है, अगर एक एंगल 90 हो, तो सम कौन त्रिभूज, अगर 90 से कोई बड़ा एंगल हो, 120 के आज पास, तो अधीक कौन त्रिभ तो यह थोड़ा सा पता होना चाहिए आपको खिर चलो इसको समझते हैं देखो एक निून को त्रिबुज़ A B C अब नियून को त्रिबुज़ A B C के अंदर समझना क्या क्या कह रहा है कि A B C 60 डिगरी है यहां पर ठीक है तो A, B, C चलो ऐसे समझो A, ये B, ये C ठीक है? ये ABC एंगल कितना है? 60 degree यदि त्रीबुज ABC का लंब के अंदर O है त्रीबुज ABC का लंब के अंदर लंब के अंदर समझते हैं आप क्या होता है? ये लंब के अंदर है, इस सामने वाली बुजा को बराबर भागों में बाड़ देगा ठीक है? लंब के अंदर का यही होता है और यहां पे अगर इस साइड ने perpendicular draw करा तो यहां पे 90 पे कट करेगा, ये वाला इंगल यहां पे 90 पे कट करेगा और ये वाला अंगल O, A, C O, A और ये C, ये वाला इंगल और O, C, A O, C, A ये वाला इंगल बराबर है, इन दोनों का जोड किसके बराबर होगा? ठीक है? तो देखो, आप चाहें तो खेर इसको मैं प्रूव करके भी बता सकता हूँ, लेकिन प्रूव करेंगे तो बड़ा सवाल हो जाएगा थोड़ा सा है ना, इसको ऐसे समझो आप कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पर इस एंगल सोरी ये 90, ये 90 ठीक है? देखो, पहले तो आप ये काम करो यहाँ पर दो चीज गीवन है हमें है ये 90, ये 90, ये 90 एंगल है तो एंगल O, D, B देखो, एंगल O, D, B दिख रहा है आपको, ये वाला O, D, B, ये 90 डिगरी है ये भी 90 है इदर और ये भी 90 दोनों साइड नबब नबब ए ठीक है तो एंगल o db 90 है और एंगल o fb यह भी 90 है ओ fb एंगल ओ fb यह भी 90 डिग्री यह और o db यह भी 90 डिग्री है ठीक है यह तीन एंगल पता चल गए तो चोता एंगल हम निकाल सकते ना यह वाला देखना ये 90 ये भी 90 और ये 60 तो ये वाला एंगल कितना बचा देखो ये 90 और 90 180 ठीक है तो ये वाला एंगल कितना बचेगा ये वाला एंगल आप कहोगे 120 डिग्री बचेगा क्यों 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 कि आमने सामने के कुणों का यो 180 होना अरे चत्रीबू ये चत्रीबू जो ना F O D B F O D B इसके चारों इंगल का सम 306 होना चाहिए तो 90 और 90 180 तो ये हो गया तो 180 इनका जोड़ भी होना चाहिए तो 60 तो गीवन है तो ये 120 बचेगा ठीक है ये 120 होगे न अब देखो हमें क्या निकालना है या पर हाँ देखो simple question है अगर ये इतना है 180 ठीक है तो ये एंगल भी होगा 180 और इसको मैं transverse vertically opposite angle ठीक है ये 120 तो ये 120 होगे ठीक है देखो समझाओ ये 120 है ये देखो कचरा हो गया जहां से समझना ये वाला इंगल 120 है न तो vertically opposite angles के होने के कारण देखो ये lines यहां पर ऐसे गुजर रही और ये line यहां से पास हो रही है तो ये वाला इंगल भी 120 होगा कि नहीं होगा ठीक है और 120 हो गया तो हमें ये वाला इंगल निकालना है और ये वाले इंगल का सम तो मान लो ये alpha है ये बीटा है ठीक है तो त्रिबुज A ये O C में त्रिबुज A O C में देखना इसमें एक एंगल इन तीनों का सम कितना होता है त्रिबुज के तीनों का योग 180 होता एक एंगल एलफा, एक एंगल ए बीटा, इनका योग 180 होना चाहिए, ठीक है, तो एलफा प्लस बीटा बराबर 180 माइनस 120 कितना बचा, 60 डिगरी, तो इन दोनों एंगल का सम कितना हो गया, एलफा और बीटा का 60 degree ठीक है तो 60 degree हो जाएगा यहाँ पर answer हमारा थोड़ा सा समझने का था बाकी कुछ नहीं था इसमें चलिए यहाँ पर बार आ गए ठीक है यह बार वाले questions पर एक वीडियो बना दूँगा मैं ठीक है बार वाले questions थोड़े typical होते हैं मतलब बिल्कुल basic हो लेकिन कुछ लोग अगर छोटी सी एक minor mistake कर दीना तो गया number समझो और देखो अब आपकी exams में भी आते हैं यह questions ठीक है तो एक वीडियो इस पर बना दूँगा चोटी सी वीडियो दस एक मिनिट में मैं सारा concept बता दूँगा इसका देखो 2.07 है ठीक है तो 2.07 में हम इसको इसे समझा करो कि 2.07 को भी हम अलग कर सकते हैं इसको मतलब मैं ऐसे लिख सकता हूं 2.0.07 ठीक है लेकिन इसको अलग करने की बजाए आप सीधा इसको ऐसे लिखो देखो 2.07 है ना तो 7 और बते में कितना है ये दो अंको की संख्या है ना एक अंको की संख्या है ना साथ तो बते में कितना आ जाएगा 9 ठीक है as it is यहाँ पर देखना अब plus 3 और 19 है ना तो बटे में कितना आ जाएगा 99 as it is यहाँ देखना plus 13 और 08 दो अंकों की संख्या है ना यह 13 यहाँ पर देखो 13 जो है वो दो अंकों की संख्या है तो इसको हम ऐसे समझेंगे देखो कि 13.08 है ना तो 08 तो लिख दिया आमने 8 बटे में कितना आ गया 90 ओ सोरी 9 ठीक है क्योंकि यह 08 मतलब ओ सोरी यह 99 ठीक है यह भी 99 दो अंकों की संख्याती ना 07 तो 99 से डिवाइड करेंगे अब यह सवाल हो गया आपका अब आप चाहें तो इसको multiply करें या फिर आप जोड भी सकते इसको as it is ऐसा की ऐसा ठीक है तो 13, 5, 18 आप इसको अलग देखो 2 प्लस 3 प्लस 13 इसको अलग जोड लो मतलब इन ओरिजिनल नंबर को और इन नंबर को अलग से जोड लो 7 अपों 99 प्लस 19 अपों 99 प्लस 8 अपों 99 ठीक है 13 और 3 16 और 2 18 तो 18 प्लस यह 99 आगया प्लसियम यह गया आट और साथ 15 15 और 15 34 अपों 99 ठीक है तो 18 इंटीजर या फिर 18 सम्थिंग 34 के अपों में अगर 99 है इसका मतलब यह कि 34 बार ही अरे 2 संक्राइब देखो हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना पॉइंट अटा के 6 लगाना यह यह बच्चो वाला खेलनी है ठीक है यह बार लगा हुआ है तो एक चीज़ ध्यान रखना दो नंबर हो तो 99 लगाना है तीन नंबर हो तो 999 लगाना एक पे बार हो ना 3.4 बार तो 3 integer 4 बाई और यहाँ पे एक नमबर है तो 9 लगाना है अगर यह 48 हो तो 99 लगाना है 489 हो तो 1 और 9 लगाना है ठीक है लेकिन अगर इस तरीके से दिया है 3.48 बार तो एक नमबर छोड़ना है इसका मतलब यह है कि देखो एक नमबर के नीचे बार है तो 9 लगाना है और एक नमबर छोड़ना है इसका मतलब 0 लगाना है खेर यह चीज़े आप वहाँ पी समझ पाओगे अब यह आप इतने पे ध्यान दो तो 18.34 option A होगा answer यहाँ पे अभी समझ में नहीं आये तो कोई बात नहीं आप comment जरूर करिएगा कि सर समझ में नहीं आया उसका एक video complete होगा don't worry एक video complete बना देंगे इस पे यदि तीन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं के वर्गो का योग 365 है तो क्रमागत प्राकृतिक संख्या जो हमें प्रकृति नहीं दी तो यदि तीन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं के वर्गो का योग मानलो पहली संख्या एक से दूसरी है एक स्प्लस एक क्रमागत चाहिए एक के बाद एक तीसरी होगी एक स्प्लस दो और इन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गो का योग ठीक है कितना दिया है 365 तो स्वाल्व कर लो A का स्क्वार प्लस B का स्क्वार प्लस 2AB A का स्क्वार प्लस B का स्क्वार प्लस 2AB इक्वल टू 365 ठीक है 1, 2, 3 3X स्क्वार प्लस 6X इक्वल टू 360 ठीक है क्योंकि 4 1 और 4 5 5 उधर गया तो 360 बचा तीन से डिवाइड कर दो तो x square प्लस 3 दूना 6 प्लस 3 एकम 3 दूना 6 120 ठीक है तो x square प्लस 2x और माइनस का 120 20 मध्यपद है तो देखो मध्यपद मतलब x प्लस 1 होगा और यह पहला पद यह मध्यका पद और यह अंतिम पद तो इसका मतलब यह कि मध्यपद x प्लस 1 होगा इसका मतलब अगर x की value चाहिए मुझे तो एक कम करना पड़ेगी क्योंकि अगर मान लो option में मध्यपद 10 है तो original x की value तो 9 होगी क्योंकि मध्यपद मतलब x प्लस 1 हो करके हुआ है तो आप इसको मत चेक करो आप इसको चेक करने की कोशिश करो या फिर इसको चेक करने की कोशिश करो ठीक है क्योंकि 11 और 9 I think इस equations को satisfy नहीं करेंगे मुझे लगता है कि या तो b वाला करेगा या option d वाला करेगा तो आप option d करो मुझे probability ज़्यादा लगरी इसकी ठीक है क्योंकि वहाँ पर 12 आएगा एक कम करोगे तो 12 आएगा x की value आगई 12 तो x प्लस 1 हो करके तो फिर यह नंबर तो 144 तो वैसे ही ज़्यादा होगे 120 से तो यह भी satisfy नहीं करेगा तो option d तो नहीं है बारा की जगा आप 11 करो तो 11 का square करोगे तो यहां पर 12 होगा ठीक है फिर प्लस 11 दुना 22 अब आप इसको जोड़ोगे तो 120 नहीं आएगा तो यह भी option नहीं होगा 10 11 चुटा एक नंबर 10 है 10 का square सो प्लस 10 दुना 20 सो और 20 120 देखवा गया ना तो option भी answer होगे हमारा 11 ठीक है थोड़ा दिमाग लगाना है बहुत simple question है कोई फरक वाली बात नहीं है इसके अंदर ठीक है न चलो हाँ लेकिन एक और इसको सरल कर सकते थे हम कैसे सरल कर सकते थे कि मान लो पहली संक्या n-1 है या x-1 है ठीक है दूसरी संक्या x हो जाती अगली संक्या x-1 हो जाती क्योंकि अब इसमें फिर अब square का धांदली नहीं रहता बहुत simple question बनता इससे देखो यहां पर क्या बनता फिर जो भी number बनता वहां पर यह इस तरीक है कि equation नहीं बनती quadratic equations ठीक है इसको आप solve करके देखना नहीं आये तो बताना कल करेंगे इसको solve ठीक है basic question है बिल्कुल यह मद्यपद x हो गया आपका simply x की value आ जाती इसमें और इसमें आपका quadratic equations बिल्कुल भी नहीं बनता ठीक है एक छात्र को परिक्षा में उत्तिर्ण होने तो वो पास हो जाता और यह बोल रहा है कि 40% पर पास होते हैं तो 200 पर पास होते हैं उसके अनुसार हमारे इसाब से 40% पर पास होते हैं तो 1% की value कितनी होगी 5, 40, 50, 200 तो 1% की value हो गई 5 तो मुझे पुरना अंक चाहिए उसका तो 100% की value 500 option भी basic है ना फिर से समझना 40% पास ह होने के लिए चाहिए अगर वो 178 अंक प्राप्त करें तो उसको 22 अंकों से फेल हो गया अगर यह 22 मिल जाये उसको तो पास हो जाएगा ना मतलब पता सल गया हमें नंबर में कि 178 और 22 कितना 200 पे वो पास होगा लेकिन पास होने के लिए 40% चाहिए तो पुरनान कितना था 100 परसेंट उसका तो 40 पज़े 205 का मल्टिप्लाय सो में 500 ठीक है एक व्यक्ति ने गड़ी इतने में खरीदी और बेचने पर विक्रे मुल्य का 20 प्रतिशत लाब मिला तो कितने में बेची होगी उसने उसको देखो 1920 में अरे देखो गड़ी सोरी 2000 में ठीक है कैसे देखो 1600 रुपे की गड़ी खरीदी उसने इस गड़ी को बेचने पर उसे विक्रे मुल्य का 20 प्रतिशत लाब मिला जो भी सेलिंग प्राइज है उसका 20% प्रॉफिट तो देखो एक चीज़ समझना यहां पे 20% का फ्रेक्शन व प्रॉफिट पांच रुपे में बेचा तो एक अरुपे का लाब मतलब पोश्ट प्रैश 4 रुपे की चीज़गो पांच रुपे में बेचा तभी रुपे का फाइदा हुगा तो कोश्ट प्राइस 1600 रुपे हो गया चार की वेल्यू तो हमिं क्या चाहिए उसका हुआ है पांच परसेंट तो सो परसेंट निकालना है सिंपल तो देखो ये बारा सो रुपे की बजाए अगर मैं उसको ग्यारा सो पचीस रुपे में बेच हूँ तो मुझे पांच प्रतिशत की अधिखानी होगी देखो तो बारा सो रुपे की बजाए अगर मैं इतने में बेच रहा हूँ मतलब बारा सो की बजाए अगर मैं कम में बेच दूँगा तो ही नुकसान होगा न तो कितने रुपे कम में बेच रहा हूँ में 75 अरे बारा सो में से ग्यारा सो पचीस घटा लेना और ये बोल रहा उनसित्तर की बजाए अगर 78 में बेचूं तो लाब का प्रतिशत दुगना है तो वस्तु का कोश्ट प्राइस बताओ देखो अगर उनसित्तर की बजा 78 में बेचूंगा तो लाब डबल होगा यहां पर कोश्चन्स परसेंटेज में था सिंपली निकाल लिया यहां पर डबल तिबल इस प्रकार से रेशों में दिया है तो देखो रेशों को ऐसे समझो कि मान लो अगर मैं 69 की बजाए अगर मैं 78 में बेचूंगा तो लाब डबल होगा अगर मैं ज्यादा में बेचूंगा तो लाब डबल है तो मान लो मुझे पहले एक्स का लाब हो रहा था अब मुझे लाब कितना हो रहा है डबल ठीक है लाब कितना होगा डबल दो एक्स ठीक है तो बस अब आप लेलों इधार इन दोनों का डिफरेंस ले लो तो एकस के वेलियो कितनी आ जाएगी कि कि अणि देखो ay का उनसी तर और एक सब्तर आटी है। नो टो एकस के वेलियो कि पनया गईि नो अब यह नो क्या है आपका profit है ठीक है ये नो क्या है आपका lab तो सीधी सी बात है कि अब x की value अगर मैं यहां पर समझो यह यहां रख सकता हूं ना मैं दोनों में से कहीं भी रख दो सेम एंसर आना है देखो x की जगा अगर मैं यहां पर रख दू नो तो प्लस का नो मतलब 9 रुपे का क्या हूवा lab उनसित्तर में यह क्या है उनसित्तर बेचने वाली यह सेलिंग प्राइस दो नो ठीक है यह SP1 है यह SP2 है मतलब उनसित्तर में बेचूँगा तो 9 रुपे का lab इसका मतलब खरीदा में 60 में था ऐसे समझो ना उनसित्तर में से 9 रुपे जो lab है वो घटा दो इसका मतलब 60 रुपे क्राइम उल्य यह फिर दूसरी कंडिशन में यहां पर 2 x है तो x की जगा अगर 9 रख दू तो 9 दू सारट ठीक है चलो यह बेसिक सा एक कोर्षिन है डी का इसको आप कर सकते हुए बहुत सिंफॉल कोस्टन है Latino ऍy डी नहिटनों में आइनि कंद्न में में फ़ाद्यान उत्पदरी लाक टन में कोई फरख नहीं पड़ता लाक टन में किलों में कोई नहीं और मैं उसा ध्यान देना ही नहीं है अब यह बोल रहा है कि किस राज्य में खाध्यान का उत्पादन सबसे ज़्यादा है खाध्यान कि देखो सबसे ज़्यादा खाध्यान का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में है ठीक है इसके अंदर ध्यान से समझना अगर मैं गोर से देखू इसमें तो ध्यान का उत्पादन है सबसे ज़्यादा आपको सब कैलकुलेट करना ही पड़ेगा इसको ठीक है सब को कैलकुलेट करना पड़ेगा तो बड़ा प्रॉबलम हो जाएगा आपके लिए अब सारे कब तक जोड़ेंगे हम ठीक है ना तो यह तो बड़ा कैलकुलेटिव हो गया कि सबसे किस राज्यमेक हद्यान का उत्पादन सबसे अधिक है एक्चुली क्या होता है कि डी आई के अंदर जितना सिंपल कोश्चन आता है ना लोकल एक्जाम में उतना टफ होता है वो कैलकुलेशन इतना ज़्यादा देता है वो और एससी मैंस के अंदर जो कोश्चन आते हैं ना वो दिखने में बहुत खतरनाक होते हैं लेकिन बिल्कुल बैसिक सा होता है केलकुलेशन थोड़ा सा कंसेप्ट उसमें अच्छा रहता आप देखो इसमें केलकुलेशन कितना बड़ा आ गया सब का जोड़ो और फिर पता करो कि कौन है तो आप सारे जोड़ लो 45 से लगा करके अन्य तक फिर इदर Q का जोड़ो R का जोड़ो, A का जोड़ो, T का जोड़ो, U का जोड़ो जो ज़्यादा आ जाए उसमें टिक कर देना ठीक है देश में उत्पादित अब ये जोड़ तो आप सकते हो ना कमेंट तो नहीं करोगे ना इसका कि सरीए क्यों नहीं बताया आपने मैंने बता दिया आपको सारे खाद्यानों को जोड़ो आप सबसे उत्पादन ज़्यादा का आए देश में उत्पादी चावल और गेहूं के मात्राओं में क्या अनुपाद है तो देश में चावल और गेहू का अनुपात ये चावल और ये गेहू इनका रेशो आप निकाल लो ठीक है इन सब को जोड़ लो गेहू को और चावल को इन दोनों को जूड़ने के बाद ये जो भी आई है टोटल ये वाला रेशो ये वाला कटे तो काड़ देना option में से एक काड़ आजाएगा ठीक है सिंपल है मैंने देखो तरीका बता दिया है मैंने सबसे कम गेहू उत्पादन करने वाला राज्या गेहू सबसे कम कहां हो रहा है तो ये तो बता सकते हो सबसे कम या आठ नंबर वाला देखो वी है ना देखो ये ऐसे question है कोई ज्यादा वह वाल ना इसको आप एक काम करो इसको और ऑत्ल को कि यहां कर दो कर दूंगा तो दो का क्यूब यााइट यहाँ हूट इसको डो का स्फार्मूले को बनाए अदो 4B को मेरे लिए सकता हूं 2B का स्क्वर 2 का स्क्वर 4 B का स्क्वर b स्क्वर 1B का स्क्वर मतलब में 1 1 upon B का chairs sufρ कर सकता हूं पिर प्लस अब देखो कुछ नहीं दिया है बस डेटा इतना दिया हुआ है और बराबर में कितना दिया है 2 ठीक है तो 2A भी बनाना है ना मेरे को तो एक काम करो दोनों तरफ एक जैसे नंबर का को जोड़ दो जैसे मान लो प्लस का 2 इंटू A, A कितना है 2B, देखो या 2B है ना, A इंटू B कितना है 1 upon B As it is यह कि यह नंबर आप इधर भी जोड़ दो 2 गुना 2B into 1 upon B जोड़ने से क्या होगा वापस इस नंबर से यह नंबर कड़ जाएगा और पहले जैसी situation यह बराबर 2 आ जाएगा ना वापिस ठीक है ना, आ जाएगा ना, लेकिन हमें काटना नहीं होता तो जोड़ना क्यों अब B से B कड़ गया इधर इधर B से B कड़ गया तो यह देखो किसका फर्मूला बन गया आपका इधर है ना, इधर मत काटो इसको यह तो फर्मूला बनाना इधर तो तो A का स्क्वर प्लस B का स्क्वर प्लस 2 into A into B 2 into A into B, ठीक है किसका formula बन गया A मतलब 2B प्लस B का whole square का बराबर में देखो 2 प्लस 2 दुना 4 तो 2 प्लस 4 कितना हो गया यह 6 बराबर में 6 इधर से square हटा दो तो इधर square root लग गया ठीक है अब इधर कोई power नहीं बची अच्छा 2 को हटाया क्यों क्योंकि मुझे power 3 करना है 2 को 3 नहीं कर सकता था इसलिए मैंने 2 हटा दिया अब मैं दोनों side 3 कर दूँगा मतलब दोनों पक्षों का cube करने पर कर सकता हूँ ना मैं अब इसका cube ठीक है तो देखना दोनों पक्षों का cube कर दिया मैंने इसका भी cube कर दिया इसका भी cube कर दिया अब देखो इधर देखना आप root 6 को में तीन बार लिखूंगा root 6 into root 6 into root 6 देखो root 6 का root 6 में multiply तो सिर्फ 6 बचेगा और यह 6 root 6 तो 6 root 6 ठीक है अब a plus b का cube a plus b का cube formula आपने देखा होगा सुना होगा पड़ा होगा क्या होता है a plus b का cube बराबर a का cube plus b का cube minus 3ab into a plus b ठीक है तो देखो a का cube plus b का cube ठीक है a का cube plus b का cube plus 3ab bracket में a plus b ठीक है हाँ अब यहाँ पर देखना a का cube plus b का cube ठीक है a का cube plus b का cube ठीक है तो a का cube मतलब 2b का cube sorry यहाँ पर है न इसको मैं लिख सकता हूँ a का cube a का cube plus b का cube plus 3 into a into b और bracket में a plus b a plus a इसकी value कितनी आई थी हमारी under root में 6 इसकी value आई थी हमारी हाँ under root में 6 लेकिन square हटाया था तो हमारा कितना आगे था square root बिलकुल तो root 6 आगे था ठीक है तो इसकी value आगे root की 6 ठीक है समझना आगे न यह अब देखना इसकी value यह है और हाँ इसकी value हमें निकालना और बराबर में कितना given है 6 root 6 ठीक है न तो इस number को में खेर चलो छोड़ो इसको यह देखो वी से भी कट गया तो 3 टू जा कितना बचा 6 तो यह 6 root 6 बचा और इधर बराबर में 6 root 6 ठीक है तो देखो यह plus का 6 root 6 देखो तीन दूना हो गया न यह अच्छे तो यह 6 root 6 यह इधर जाएगा तो 6 root 6 minus 6 root 6 कितना बचाएका 0 option ने ठीक है त्रीबुज ABC की भुजा भुजा अ भी रीट एबी सी की बिसी भुजा डी तक बढ़ाए गई थेको त्रीबुज ABC पहले बना लो ABC ABC की BC भुजा जो है वह दी तक बढ़ाए गई बी सी यह दी तक बढ़ाए गई यह आपर कोई point a d, तो दनुसार यदि a c d x8 है, a c d येवाला angle x8 है, और angle b जो है, वह angle a का आधा है, angle b जो है, angle a का आधा है, angle a को मानलिया two theta, तो यह हो गया, उसका आधा theta, ठीके न, तो angle a का मान क्या होगा, तो कर सकते हो, easily calculate, किसी भी तरी बुज़ के अंदर अगर exterior angle जो होता है वो अंदर के दो angles के sum के बराबर होता है अगर ये वाला angle alpha है और ये वाला angle x है और ये y है तो alpha हमेशा बराबर होगा angle x plus y के ये property होती है triangle की मैंने triangle के अंदर बहुत detail में पढ़ाया है इन चीजों को अब देख लेना तो theta plus theta 3 theta 2 theta plus theta 3 theta बराबर 108 तो 308 तो 309 तीन चंग 18 ठीक है तो theta की value आगे 36 तो हमें चाहिए angle a की value एक कितना है 2 theta तो 2 theta कितना होगा जब theta 36 है तो 2 theta होगा 72 ठीक है option B होगा हमारा answer नीचे दी गए आकरती में O व्रत्त का केंद्र है AC और BD P पर प्रतिच्चेद करते हैं यदि AOB 100 degree है तो AP भी कितना होगा देखो फिर से समझना इसको diagram को मैं बड़ा बना देता हूँ ठीक है O व्रत्त का केंद्र है यह इसका center है ठीक है AC और BD P पर मिलते हैं AC और BD ठीक है यह AC हो गया यह BD हो गया यह BD यह A C P पर मिल गए यह P point है ठीक है यह वाला angle given है 100 degree का ठीक है तो देखो एक चीज़ समझना अभी मैंने property बताई थी आपको और यह यहां से pass होकर क्या आगे जा रहा है ठीक है ना यह इससे pass हो रहा है और यह आगे मिल रहा है ठीक है और यह point E है तो एक चीज़ देखो यहार यहां पर एक चीज़ अच्छी है दिग गई हमको कुछ कि यहां पर अगर मैं एक आपको एक concept बताऊं तो यह center है इसका वरत का और किसी चाप तवारा केंदर पर बना कौन उसकी परीदी पर बने कौन का यह ठीटा है तो यह double होता था two ठीटा तो as it is यहां देखो यह इसका चाप ए a b a b क्या हो गया यह पूरा यह चाप हो गया ना इसका चाप यह जीवा जो भी कह सकते हो आप जीवा मतलब यह है कि a से b तक्कों में मिला दूँ है यह जीवा हो जाएगी और यह पूरी चाप है आपकी तो a b चाप द्वारा केंदर यह थर्टी तो यह वाला एंगल हमें थर्टी गीवन है तो अब यहां से समझना है यह वाला एंगल थर्टी गीवन है तो टीस पचास तो यह कितना बचा पचास और तीस असी हो गया तो यह कितना बचा यह वाला एंगल बचा एंगल पी वाला यह यह सो डिगरी का ठीक है मतलब ये वाला पूरा एंगल 180 होता है क्योंकि स्ट्रेट लाइन पर बनने वाला पूरा एंगल 180 होता है 100 इदर बन गया तो अंदर कितना बचा 80 degree क्या पूछा था APB बताईए APB APB 80 degree समझ में आया होगा ठीक है पूछा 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 पूछ है इसके भी कोई पिता होंगे जिसका पुत्र अकेला ही है इकलोता मतलब खुद अकेला ही पुत्र बाकी एक बहन है उसकी ठीक है बहन कितनी भी हो सकती इकलोता पुत्र है पुत्र अकेला है वो ठीक है इसका भाई निये कोई भी बहन जरूर है नीता की भी रीमा नामक पुत तो इसकी एक और बहने रीमा, किसकी राम की, एक और बहने, और रीमा जो नीता की भी रीमा नामक पुत्री है, तो नीता की भी रीमा नामक पुत्री है, मतलब राम की जो माता हो गई, वो हो गई रीमा, नीता, ठीक है, क्योंकि नीता की भी एक पुत्री है, जिसका नाम रीम है है ना और नीता जो है वो राम की बहन है तो नीता अच्छा सोरी गलती हो गई नीता राम की बहन है ठीक है नीता राम की बहन है और नीता की भी पुत्री है रीमा ठीक है यह पुत्री है तो अरुन का रीमा के साथ क्या रिष्टा है अरुन का रीमा के साथ क्या देखो रीमा का ये भाई हुआ कौन ये नीता और प्रीती कौन है बहन बहन हुई सगी बहन तो ये मोसी का लड़का हुआ और ये मोसी की लड़की हुई ये मोसी का लड़का अरुन यह मोसी की लड़की, तो मोसेरा भाई हुआ न, ठीक है, एक आदमी एक इस्थान से चार मिल उत्तर दिशा में गया, ठीक है, अब डायरेक्शन समझ में आ गई होगी, East, West, North, South, ठीक है, देखो, एक इस्थान से एक आदमी चार मिल उत्तर में गया, मानलो यहां से गया, वो चार मिल उत्तर में, यह उत्तर में गया, चार मिल, फिर बाएं मुड़ा और छे गया, यह बाएं मुड़कर के छे आ गया, फिर दाएं मुड़कर तीन गया, फिर यह तीन आ गया, ठीक है, तीन थोड़ा सा छोटा होता है, ना, छोटा बना लो, यह तीन गया, और वहां से दाएं मुड़कर चार मिल गया फिर दाएं मुड़ा और चार आ गया लगबग यहां पर ठीक है चार मिल चलकर आदा घंटा सुस्ता आता है मतलब आदे घंटे के लिए रुख जाता है सुस्ता आने के बाद वह उसी दिशा में दो मिल फिर चलता है फिर दो मिल आगया मतलब इसी रोड़ पर आगया है मतलब कुल मिल आगर के छे आगया ठीक है चार और यह दो चे उसके बाद वह दाएं मुड़ता है फिर से इदर मुड़ता है और एक मिल चलता है मतलब यह यहाँ पर आगया एक तब अंतिम इस्थती में उस आदमी का मुख किस दिशा में है अगर उसका मुख इधर है क्योंकि अब वो इधर आ रहा है ना नीचे साइड तो साउथ की तरब मुँँ है यहाँ से चला था ना वो यहाँ से इस पॉइंट से तो अभी वो जिस पॉइंट से चला था उसी तरब देख रहा है मतलब वो पॉइंट अगर मैं यहां मानलो और कोई वेक्ती यहां से उसको देखता है मतलब वो साउथ में देख रहा है दक्षन में देख रहा है ना तो दक्षन होगा हमारा answer हे आपर ठिक है चलिए ठीक है आज भी हमने लगबग 30-35 questions cover किये हैं जिसमें maths, reasoning के बहुत अच्छे-च्छे questions भी मैंने cover किये हैं इसके अंदर थोड़े tough, थोड़े easy ठीक है तो इसी तरीके से आपका paper भी आता है थोड़ा tough, थोड़ा easy ठीक है तो बहुत सारे questions हम करने वाले हैं ऐसे, ठीक है तो आप telegram पे जुड़ जाइए जल्दी से जल्दी और 6-8 तक जरूर रोज questions पूछिए आप, ठीक है जब आप questions पूछेंगे ना, तो आपके अंदर जानने की इच्छा होगी जब doubt आसानी से मिल जाएगा ना, फिर आप फालतो के चक्करों में नी पढ़ोगे इन paid courses के चक्करों में, ठीक है कोई paid courses खरीदने की जरूरत नीए, जब आप खुद जहां तक try नी करोगे ना तब तक कितना भी किसी से पढ़लो, implement नी हो पाएगा खुद practice करना पड़ेगी, आप जो चाहे वो book लियाओ, cater level की, ssc, man's level की जो आपको लाना है, लेकिन उसको खुद से try करोगे ना, तब ही math सिखोगे दूसरों की videos देख देख के नहीं सिख पाऊगे आप मेरी videos देखो, जो आपको समझ में आए वो book लो उसके सारे questions करने की कोशिश करो, नहीं आते हैं, तो आप टेलिग्राम पे पुछी, अगर कोई नहीं बताता है, तो मैं उसको पक्का बताऊँगा आपको, don't worry, कितना भी tough questions हो, आप सारे questions ले आईए, मैं सारे questions के जवाब आपको दूँगा, ठीक है, इसलिए मैं कहा रहा हूँ, आप टेलिग्राम पे जुड़ जाईए, SD आदो मैट्स को आप follow करें, इस book का पूरा solution देखें, जो जो tough chapter है ना, जैसे mensuration हो गया, geometry हो गया, यह tough नहीं है, यह बिल्कुल basic है, मैंने आपको पढ़ाया भी है, आप जरूर जा के देखना इन chapters को, और clear कर लेना, सबसे ज़्यादा simplifications पे focus करो, simplifications के questions ज़्यादा आते हैं, ठीक है, मैं खुद कराऊंगा इनको, अलग-अलग से, इनके अलग से videos दूँगा आपको, इसके अलावा digit sum method भी बताऊंगा मैं आपको, इसके अलावा number series पर ज्यादा focus करो, number series भी कम से कम, उसमें error finding, missing terms, यह बहुत type क्या होती है, 4-5 types की, यह सारी उसमें आती है, ठीक है, तो ठीक है, मैं आपके questions जरूर उठा लूँ मामा से, ठीक है, चलिए ठीक है, bye bye, मिलते हैं कल एक नई वीडियो,